इस वक्त हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता AK Vajpayee जी हैं। सर, कल राहुल गांधी जो राफेल मुद्दा पर याचिका दायर किया था सुप्रीम कोर्ट में, उस पर सुनवाई हुआ था। राहुल गांधी ने क्या याचिका दायर किया था और सुप्रीम कोर्ट ने क्या उसका जवाब दिया?
देखिए, राहुल गांधी ने याचिका कोई दायर नहीं किया था। राहुल गांधी के खिलाफ क्रिमिनल कंटेम्प्ट फाइल की गई थी मीनाक्षी लेखी द्वारा, और वो इसलिए की गई थी क्योंकि वो नरेंद्र मोदी को चोर चोर कहा करते थे और उन्होंने बयान दिया कि सुप्रीम कोर्ट ने भी नरेंद्र मोदी को चोर माना है।
अच्छा।
तो इस राहुल गांधी ने ये कहा, तो उसके लिए सुप्रीम कोर्ट में क्रिमिनल कंटेम्प्ट डाली गई।
अच्छा, ये राहुल गांधी ने कहा था।
क्रिमिनल कंटेम्प्ट का नोटिस दिया गया राहुल गांधी को, तो राहुल गांधी ने उल्टा सीधा जवाब दिया तो सुप्रीम कोर्ट नाराज हुआ। उसके बाद राहुल गांधी ने एक एफिडेविट फाइल किया कि मुझसे जाने अनजाने में ये गलती हुई है, तो वो एफिडेविट भी जो मर्यादा के अंदर होना चाहिए वो नहीं हुआ। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप अनकंडीशनल अपॉलोजी मानिए। उसके बाद सेकंड एफिडेविट 20 पेज का इन्होंने दिया कि भाई किस हालात में हमसे ये बात निकली, तो उसको सुप्रीम कोर्ट ने स्वीकार किया और उसके साथ साथ इनको चेतावनी दी कि आप भविष्य में इस तरह की गलती नहीं करेंगे, सुप्रीम कोर्ट के कंधे पर रखकर आप बंदूक नहीं चलाएंगे, सुप्रीम कोर्ट ने प्रधानमंत्री को चोर नहीं कहा है। ये कल फैसला हुआ है एज फार एज राहुल गांधी का जहां तक सवाल है। अब आ जाओ राफेल केस पे। राफेल केस में भी राहुल गांधी ने कोई पिटीशन नहीं डाली, कांग्रेस ने कोई पिटीशन नहीं डाली। पिटीशन डाली यशवंत सिन्हा ने, अरुण शौरी ने, संजय सिंह ने और प्रशांत भूषण ने। उसमें यह कहा गया था कि राफेल में कुछ करप्शन है, इसलिए एफआईआर रजिस्टर्ड की जाए, सीबीआई इन्वेस्टिगेशन करे और वो इन्वेस्टिगेशन अंडर एसआईटी हो, सुप्रीम कोर्ट के मॉनिटरिंग में हो। तो वो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था पहले दिसंबर में। तो वो फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कोई चीज नहीं है, हमने सारी चीजें एग्जामिन कर ली है, प्राइसिंग की हमने एग्जामिन कर ली और रिलायंस का जहां तक रोल है वो एग्जामिन कर लिया, और उसके बाद उन्होंने पिटीशन को डिसमिस कर दिया था। उसके बाद ये फिर दोबारा इन्होंने रिव्यू पिटीशन फाइल की कि जी हमको कुछ नए तथ्य मिले इसलिए इसको दोबारा सुनवाई की जाए।
प्रशांत किशोर ने डाली,
हाँ, Prashant Kishor, Yashwant Sinha and this Arun Shourie.
Arun Kishore,
Review petition भी कल डिसमिस कर दी। उन्होंने कहा जो हमने पहले कहा था वही हम कह रहे हैं और हम कोई एफआईआर लॉन्च करने की डायरेक्शन नहीं दे सकते। ये सारा का सारा सिलसिला है। तो देश को गुमराह किया कांग्रेस ने, इन्होंने अपनी सारी एक्सरसाइज की सुप्रीम कोर्ट के साथ। तो तीन जजेस की बेंच थी, उसमें दो जजेस ने इनकी पिटीशनें सारी डिसमिस कर दी।
मतलब राहुल गांधी जो रैली में राफेल का दाम बताते थे और क्वांटिटी सब झूठा।
सब झूठा, सब झूठा, एवरीथिंग। दस पंद्रह उन्होंने एलिगेशन लगाए थे, वो सारे के सारे झूठे निकले और सुप्रीम कोर्ट ने साफ कह दिया नो इन्वेस्टिगेशन, नो एफआईआर, और हर तरीके से प्रॉपर तरीके से डील हुई है, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील है। रिलायंस का सवाल है, वो डिसोन्स का वो कंपनी है, उससे उनका एग्रीमेंट है, इस गवर्नमेंट का कोई एग्रीमेंट, सारी चीज पॉइंट टू पॉइंट क्लियर कर दिया। देखो एक बात समझ लीजिए, सच घटे या बढ़े सच घटे या बढ़े तो सच न रहे, और झूठ की तो इंतहा नहीं। तो राहुल गांधी ने तो झूठ का एक समंदर बनाया हुआ था और जनता ने जवाब दिया, सुप्रीम कोर्ट ने दो बार जवाब दिया, तो और क्या चाहिए। इसीलिए कहते हैं कि देश से माफी मांगिए आप। आप किस तरह के पॉलिटिशियन हैं? सत्तर साल, डेढ़ सौ साल पुरानी पार्टी को आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं और आप गुमराह करेंगे, सुप्रीम कोर्ट के नाम पे गुमराह करेंगे। तो ये सब सरासर जनता देख रही है और इसी का असर है कांग्रेस का कि चवालीस या बावन पे पहुंची हुई है।
मतलब अब अगली बार अगर राफेल मुद्दे पर राहुल गांधी झूठ बोलते हैं तो जेल जाना पड़ेगा,
वार्निंग है वो जजमेंट में पढ़ के उसमें लास्ट पैरे में दो लाइन में यही क्वेश्चन किया है कि दोबारा इस तरह की गलती नहीं करेंगे।
नहीं करेंगे। तो ये थे हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता AK Vajpayee जी। कैमरामैन पंचानन के साथ Keshav Kumar Jha, HS news, Delhi.
देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।